Hello and Jai Hind student, welcome back to your own channel Sir Tarun Rupani, exclusive channel for ICSE board students. जी हाँ, आपके लिए बनाया है ये चैनल और जीएसटी आज का टॉपिक है मैथ्स का पहला ही chapter goods and services tax. तो क्या है जीएसटी? एक ऐसा टैक्स जो गवर्नमेंट कलेक्ट करती है किसी गुड्स पर, किसी सर्विस पर। इसका मतलब है आप कोई भी गुड्स खरीद लो, हाँ भाई बाजार में जाओ कपड़े खरीद लो, बाजार में जाओ पेन पेंसिल खरीद लो, बाजार में जाओ मैगी खरीद लो, जो भी चीज खरीद रहे हो तुम और जो भी तुम सर्विस ले रहे हो, हाँ डॉक्टर की सर्विस ले रहे हो, लॉयर की सर्विस ले रहे हो, टीचर की सर्विस ले रहे हो, कोचिंग की सर्विस ले रहे हो, सब पर लग रहा है Goods and Services Tax. अगर कोई गुड खरीदा, कोई सर्विस लिया, इन सब पर सरकार एक टैक्स कलेक्ट कर रही है, नाम है जीएसटी। सर ये कैसा टैक्स है, किससे लिया जाता है, कौन लेता है, समझा। तो हमारे देश में पहले चलता था इनडायरेक्ट टैक्स के रूप में sale tax, value added tax, excise duty, हाँ ऐसे कई टाइप के डिफरेंट डिफरेंट टैक्सेस चलते थे, हम इनको कहते हैं इनडायरेक्ट टैक्स। सरकार ने ढेर सारे इनडायरेक्ट टैक्स जिसमें sale tax, value added tax, excise duty, इन सारे टैक्सेस को हटाकर एक सिंगल टैक्स लगा दिया। मतलब ढेर सारे इनडायरेक्ट टैक्स हटा करके एक सिंगल टैक्स लगा दिया। हाँ, मोदी गवर्नमेंट ने 2017 में Goods and Services Tax नाम का एक कानून पास किया ताकि पूरे देश में एक ही टैक्स लग सके। हाँ, कोई भी वस्तु आप खरीदे, वो चाहे कश्मीर से खरीदें चाहे कन्याकुमारी से खरीदें, आपको एक ही टैक्स लगेगा। इसीलिए बनाया गया Goods and Services Tax. अब ढेर सारे टैक्स नहीं है, एक सिंगल टैक्स है, हर एक वस्तु पे टैक्स है, हर एक सर्विस पे टैक्स है। सरकार ने इसका नाम दिया जीएसटी। चलो एक सिंपल से एग्जांपल से पहले समझेंगे कि जीएसटी क्या है, किस पे लगता है। आइए, मैं और तुम बाजार गए, चलो मैं और तुम बाजार गए और लेट्स अज्यूम हमने क्या किया, हमने परचेज किया, हमने परचेज किया एक शू, ठीक है, शू की कीमत है रुपीज फाइव हंड्रेड, पांच सौ का शूज है। कोई बात नहीं, आप जाते हो दुकानदार को पूछते हो भैया कितने का शूज है, दुकानदार बोलता है फाइव हंड्रेड का है, फाइव हंड्रेड देते हो, घर ले आते हो। तो ये जो फाइव हंड्रेड है, जो आपने जिस चीज पर शूज खरीदे, मतलब एक कंज्यूमर ने गुड्स खरीदा, ये प्राइस क्या है? इस प्राइस में जीएसटी इंक्लूडेड है। हम इसे कह सकते हैं प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी। तो कोई भी शॉप से आप क्या कर रहे हो, गुड्स खरीद रहे हो, उन सब में जीएसटी जुड़ा हुआ है। शॉर्ट फॉर्म लिखूंगा तो कह दूंगा पीआईजीएसटी। तो मैं और तुम जब भी बाजार में खरीदने जा रहे हैं, सब में जीएसटी जुड़ा हुआ है, ऑलरेडी एडेड है। चलो एक रेस्टोरेंट का एग्जांपल देके समझते हैं। हम लोग रेस्टोरेंट में गए, हाँ रेस्टोरेंट में मेनू में लिखा हुआ था कि डोसा सौ रुपए का है, पर उसमें लिखा था नीचे जीएसटी एक्स्ट्रा। अब क्या होगा? क्या मैंने लिखा डोसा, हाँ रेस्टोरेंट में गए तो डोसा खाने गए हो, डोसे का प्राइस लिखा हुआ है रुपीज हंड्रेड और लिखा हुआ है जीएसटी जीएसटी टेन परसेंट। तो अब जीएसटी एक्स्ट्रा आपको देना है, इंक्लूडिंग प्राइस नहीं है। तो इस प्राइस पे, जिस प्राइस पर जीएसटी लगना है, इसको हम कहते हैं टैक्सेबल वैल्यू। हाँ, जिस पर टैक्स लगे उसे क्या कहोगे? Taxable value. तो अगर आप मुझसे पूछोगे कि डोसा खाने के बाद हमें कितना पैसा देना होगा रेस्टोरेंट में, बहुत आसान है, जीएसटी देना होगा ten percent of taxable value. हमारी टैक्सेबल वैल्यू है हंड्रेड रुपीज, तो टेन परसेंट मतलब हो गया टेन रुपीज। तो जीएसटी कितना देना है डोसे पे? Ten rupees. तो अब हमें जो प्राइस पे करना होता है उसका नाम होता है पीआईजीएसटी। हमें मतलब मुझे और आपको जब कोई चीज बाजार में खरीदनी होती है उस पैसे को हम लोग बोलते हैं प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी। दुकानदार यूजुअली हमें बताता नहीं है। हाँ, हम यूजुअली जब सामान खरीदते हैं, तुमने अगर मैगी खरीदा होगा बाजार में जाकर के, तो दुकानदार तुमसे कहता है चौदह रुपया दो, एक मैगी छोटा ले लो, है ना। चौदह रुपए का पैकेट आता है ना मैगी का, तो चौदह रुपए में ऑलरेडी इंक्लूडेड है, उस फोर्टीन रुपीज में ऑलरेडी इंक्लूडेड है जीएसटी। इसीलिए हम जब तुम और मैं जब सामान खरीदने जा रहे हैं बाजार में, वो सब पीआईजीएसटी पे खरीद रहे हैं, अर्थात हम मार्केट प्राइस पे खरीद रहे हैं, अर्थात हम एमआरपी पे खरीद रहे हैं, that is maximum retail price पे खरीद रहे हैं। उन सब में जीएसटी ऑलरेडी एडेड रहता है। पर मेरे इस वाले एग्जांपल में, दूसरे एग्जांपल में, एग्जांपल टू में देखिए, डोसा खरीदा सौ रुपए का, है ना, रेस्टोरेंट में लिखा हुआ था कि इस पे जीएसटी अलग से आपको देना है, लिखा था साफ साफ टेन परसेंट जीएसटी एक्स्ट्रा। तो टेन परसेंट निकाला हमने, जीएसटी कितना आ गया, टेन रुपीज आ गया। अब मुझे क्या देना है, प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी। एक कंज्यूमर जो प्राइस पे करता है, हाँ हम और आप, मैं और तुम जो कंज्यूमर हैं, हम जो प्राइस पे करते हैं उसका नाम होता है प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी। हमें देना पड़ेगा हंड्रेड रुपीज, जो कि उसका प्राइस था, टैक्सेबल वैल्यू थी उसकी, प्लस जीएसटी हमें और देना पड़ेगा। इसका मतलब हमें शॉपकीपर को फाइनली देना पड़ेगा, अर्थात तो रेस्टोरेंट वाले को फाइनली देना पड़ेगा एक सौ दस रुपए। डोसा कितने का पड़ा? एक सौ दस रुपया। तो बेसिक आइडिया क्या है? बेसिक आइडिया यह है कि जब हम जीएसटी की बात करते हैं तो वो वैल्यू जो एक कंज्यूमर को क्या करनी होती है, गुड्स के साथ देनी होती है। जब वो गुड्स खरीदेगा तो कंज्यूमर को उसके साथ उसकी वैल्यू देनी है। वो गुड्स खरीदेगा तो भी देनी होगी, सर्विसेज खरीदेगा तो भी खरीदनी होगी। एग्जाम्पल ग्रुप में मैंने कहा इंश्योरेंस प्रीमियम पे कर रहे हैं हम लोग, हाँ लाइफ इंश्योरेंस खरीद रहे हैं तो उस इंश्योरेंस प्रीमियम पर भी, इवन बहुत सारे लोग ऑनलाइन क्लासेस परचेज करते हैं, ऑनलाइन कंटेंट खरीद रहे होते हैं, बहुत सारी चीजें सर्विसेज बिक रही हैं ऑनलाइन ना, तो उसका भी पैसे में जीएसटी लगता है। तो सर्विसेज पे लग रहा है, गुड्स पे लग रहा है। आइए थोड़ा समझते हैं जीएसटी के बारे में। तो जब हम फर्म की नजर से बात कर रहे हैं, पॉइंट ऑफ व्यू कुछ और है, और जब मैं और तुम कंज्यूमर और फर्म के बीच में बात कर रहे हैं तो ध्यान से समझना है। चलिए समझते हैं फर्म और कंज्यूमर। जरा ध्यान से देखिएगा तो आपको समझ में आएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूं। फर्म कौन है? वो दुकानदार है, वो शॉपकीपर है जिस पर सरकार जीएसटी लगाती है। एक्चुअली लगाती फर्म पर है गवर्नमेंट, पर भरता कौन है? अरे मैं और तुम भरते हैं। हाँ, तुम्हें और मुझे भरना पड़ता है वो जीएसटी। पर मैंने कहा हमें पता ही नहीं चल रहा है, हम कोई भी चीज खरीदने जा रहे हैं। हाँ, अगर तुमने रिसेंट कोई मूवी टिकट खरीदा है, हाँ कोई रिसेंट मूवी देखी है तुमने, जरूर, हाँ, अगर देखी होगी तो उस मूवी टिकट में नीचे चेक कर लेना, जरूर लिखा होगा मूवी टिकट में नीचे जीएसटी। तो गवर्नमेंट उस पे भी, क्योंकि वो सर्विस है, मैंने बताया था, उस पे भी जीएसटी लग रहा है। आपको तो पता ही नहीं चल रहा है कि आप कितना जीएसटी पे कर रहे हो, क्योंकि उसके अंदर प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी आता है। मैं और तुम जिस प्राइस पे खरीद रहे हैं, कंज्यूमर जिस प्राइस पे गुड्स खरीद रहा है, उस प्राइस का नाम है PIGST। मतलब मैं और तुम जब प्राइस पे करते हैं उसमें price including goods and services tax होता ही है। ठीक है, अगर प्राइस इंक्लूडिंग नहीं होगा तो प्राइस इंक्लूड करना होगा। आओ एक एग्जांपल से समझते हैं। चलो हम लोग गए एक क्लॉथ स्टोर पे, चलो ट्रेंड्स पे चले गए, एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है। चलो ट्रेंड्स पे चले गए, एक क्लॉथ स्टोर पे चले गए जहां पर जीएसटी इंक्लूडिंग नहीं है, ध्यान से समझिएगा। तो हम लोग गए क्या खरीदने, चलो हमने खरीदा एक जीन्स। जीन्स का कॉस्ट प्राइस दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है जीन्स का cost price? One thousand rupees. Shopkeeper ने कहा जीन्स है वन थाउजेंड रुपीज की, याद रखिएगा इसमें टैक्स इंक्लूडिंग नहीं है। पर जब हम खरीदने गए तो उसने कहा इस पे लगेगा जीएसटी टेन परसेंट। वैसे कौन डिसाइड करता है कि जीएसटी कितना परसेंट लगेगा? टेन परसेंट तो मैं लिख रहा हूं। तो जीएसटी, जीएसटी काउंसिल नाम की एक बॉडी है, वो डिसाइड करती है जीएसटी का रेट। हमारे देश में पांच स्लैब्स हैं जीएसटी के। हाँ, जीरो परसेंट जीएसटी लगता है एसेंशियल गुड्स में, मतलब फूड ग्रेन्स पर, सॉल्ट पर जीरो परसेंट टैक्स है। इसके ऊपर फाइव परसेंट है जो कंज्यूमेबल गुड्स हैं, उसके ऊपर टेन परसेंट है, ट्वेल्व परसेंट है, ट्वेंटी एट परसेंट तक है। हाँ, लग्जरी गुड्स में सबसे हाईएस्ट जीएसटी है। तो टैक्स जीएसटी गवर्नमेंट को देना है, और किस पे देना है हमें? इस प्राइस पर देना है जिस प्राइस पर टैक्स लगना है। तो जीन्स है वन थाउजेंड रुपीज की और आपको अब जीएसटी के साथ प्राइस पे करना है। हाँ, मुझे और तुम्हें जब खरीदना है तो जीएसटी भरना पड़ेगा। तो फिर से आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। जीएसटी का फॉर्मूला भी बन गया तुम्हारा। जीएसटी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? GST is equal to GST percent of taxable value. कौन सी वैल्यू चाहिए यहां पर? Taxable value. Taxable value क्या होती है? जिस वैल्यू पे टैक्स लगना होगा उस प्राइस को कहेंगे taxable value. Usually selling price जो होती है वही टैक्सेबल वैल्यू होती है। जिस प्राइस पे शॉपकीपर सेल कर रहा है, शॉपकीपर जीन्स कितने में बेच रहा है, शॉपकीपर जीन्स बेच रहा है एक हजार रुपए में। आओ बहुत आसानी से निकाल देते हैं। इसी क्वेश्चन में हमारा जीएसटी फिर से आ जाएगा, जीएसटी आ जाएगा टेन परसेंट। हाँ, वैसे मैथ्स कर रहे हो और देख रहे हो सिर्फ, ना ना ना, अगर सच्चे सुपरस्टार होगे तो ये गलती नहीं करोगे। मैथ्स मेरे साथ करोगे तो साथ में नोटबुक लेके बैठे होगे और तब कर रहे होगे, क्योंकि मैथ्स देखने से नहीं आता है आपको। मेरे देखने पे, मेरे करते हुए, यस, न्यूमेरिकल लगाते समय बड़ा मजा आ रहा होगा, अरे सर इतना इजी है, अरे सर ये तो बहुत आसान है। हाँ मैं कह रहा हूं आसान है, पर देखना आसान है, लगाने में पता चलता है असली में कि मैथ्स में कितनी मेहनत लगती है या मैथ्स करने में क्या प्रॉब्लम आ रही है। इसीलिए साथ में लगाओ, देखना नहीं है। यस, मैथ्स देखना नहीं है, साथ में आपको लगाना है, नोटबुक लेके बैठिए आप। तो जीएसटी निकल आएगा। हाँ, अब मुझे यकीन है कि आप नोटबुक और पेन लेके स्टार्ट कर दिए होंगे। तो आपका जीएसटी आ गया, जीएसटी आ गया हंड्रेड रुपीज का। तो सिंपल है, शॉपकीपर जो हमसे प्राइस कलेक्ट करेगा उसे कहेंगे प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी। क्या लेगा शॉपकीपर हमसे? हमसे लेगा सेलिंग प्राइस और हमसे लेगा जीएसटी। शॉपकीपर हमसे लेगा वन थाउजेंड जो कि उसका सेलिंग प्राइस था, जीएसटी हमसे कलेक्ट कर लेगा वो वन हंड्रेड रुपीज का। फाइनली हमें गुड्स कितने का पड़ा? इलेवन हंड्रेड रुपीज का। सिंपल है, बहुत इजी है। जब शॉपकीपर दोबारा इसी क्वेश्चन पे आते हैं, सेलिंग प्राइस कह रहा है शॉपकीपर इस गुड्स का है वन थाउजेंड रुपीज। शॉपकीपर कह रहा है हम आपको डिस्काउंट देंगे, आपको तो हम जानते हैं, हाँ भाई हम आपको पहचानते हैं, आपको 25% डिस्काउंट देंगे। अब, अब टैक्सेबल वैल्यू चेंज हो जाएगी। तो अगर सेलिंग प्राइस ना दे करके वहां पे लिखा हो टैग प्राइस, टैग प्राइस के अलावा हो सकता है कि लिखा हो कैटेलॉग प्राइस, कैटेलॉग प्राइस के अलावा क्या नाम हो सकता है, मार्क प्राइस हो सकता है। ये वो सारे प्राइस हैं जो, जो गुड्स के साथ लिखे होते हैं, टैग लगा होता है, एक स्टिकर टाइप का लगा होता है, इसीलिए टैग प्राइस कहते हैं। कैटलॉग में एक लिस्ट होती है, उसमें प्राइस लिखा होता है, है ना। या एक और नाम दे देता हूं, चलो मीनू प्राइस, लिस्ट में लिखी प्राइस है, लिस्ट प्राइस, मीनू प्राइस को लिस्ट प्राइस भी बोलते हैं। इन सब प्राइस, इन सब प्राइस से वस्तु की कीमत पता चल रही है, इसी पर जीएसटी लगेगा, ठीक है। इन वैल्यूज पर जीएसटी लगाना है। जैसे कि मेरे केस में एक शॉपकीपर जीन्स बेच रहा है, कितने में? हाँ, ये इसका सेलिंग प्राइस है, और क्या नाम दे दें इसका, चलो ये इसका लिस्ट प्राइस है। अब क्योंकि इस पे डिस्काउंट है तो डिस्काउंट चार्ज करने के बाद जो वैल्यू आएगी वही होगी टैक्सेबल वैल्यू। तो जीएसटी किस पे लगेगा? टैक्सेबल वैल्यू पे लगेगा। तो अज्यूम करता हूं कि जीएसटी इस बार भी है 10%, ठीक है। तो अब हमें सबसे पहले क्या निकालना है, इसका सेलिंग प्राइस। ये सेलिंग प्राइस ही इसकी क्या होगी, टैक्सेबल वैल्यू होगी, क्योंकि इसी पर क्या करना है, जीएसटी लगना है, टैक्सेबल, टैक्स लगने वाली वैल्यू। इसीलिए क्या करेंगे, फॉर्मूला लगा देंगे। फॉर्मूला क्या हो जाएगा, 100 minus discount percent upon 100 into mark price, list price, tag price, catalogue price, सब लिख सकते हैं। ये फॉर्मूला बन गया आपका। तो जब जब आपको टैक्सेबल वैल्यू निकालनी होगी आप इस फॉर्मूले से निकालेंगे। हाँ, एक डिस्काउंट दिया इसीलिए एक बार लिख रहा हूं, हो सकता है दो डिस्काउंट दिया हो, डिस्काउंट पहला दिया हो 25%, दूसरा डिस्काउंट दिया हो 30%, तो ये वैल्यू दो बार आ जाएगी। 100 minus discount percent upon 100 एक बार 25 के लिए, और अगर दो डिस्काउंट दिया हुआ है तो दूसरी बार 100 minus discount percent upon 100 दो बार इनटू मार्क प्राइस। आइए, अभी मेरे पास सिर्फ एक डिस्काउंट है, सिंगल डिस्काउंट है। आइए पता करें कि इसकी सेलिंग प्राइस क्या है, टैक्सेबल वैल्यू क्या है। तो 100 minus 25 upon 100 into mark price, list price, catalogue price, tag price. मेरी कितनी टैग प्राइस है इस क्वेश्चन में, 1000, तो हो जाएगा 75 अपॉन 100 इंटू 1000। सॉल्व कर रहे हैं आप मेरे साथ, बताइए क्या आंसर आएगा।
750 आ गया आपका। हाँ, अब यही प्राइस वो प्राइस है जिस पर शॉपकीपर टैक्स लगा सकता है। अब शॉपकीपर जीएसटी 10% किस पे लगाएगा? 1000 पे नहीं लगाएगा, 1000 लगाएगा किस टैक्स, टैक्स जीएसटी किस पे लगाएगा? 750 पे लगाएगा। शॉपकीपर को अब 750 पर जीएसटी कलेक्ट करने का अधिकार है, क्योंकि यही उसकी टैक्सेबल वैल्यू है। समझ गया ना? तो अब मुझे जीएसटी निकालना हो तो फिर आ जाएगा जीएसटी इज इक्वल टू क्या करेंगे, जीएसटी परसेंट, दैट इज मेरे केस में 10% of the taxable value. Taxable value है 750 और हमारा आंसर इससे आएगा 75 रुपीज। इसका मतलब है कि हमें कितना देना है प्राइस, हमें प्राइस देना है, अब कितना प्राइस फाइनली पे करना है हमें, हमें प्राइस जो पे करना होता है उसका नाम होता है प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी। इसके लिए आप क्या करते हैं, जो भी टैक्सेबल वैल्यू आई जिसे हम सेलिंग प्राइस कह रहे हैं प्लस जीएसटी कर देते हैं। मेरे केस में 750 प्लस 75, आपका आंसर आ गया 825 रुपीस। क्या कहते हैं, आपने भी यही निकाल दिया है पक्का? चलिए अब इसी क्वेश्चन में थोड़ा सा और आगे डीप डाइव करते हैं। हाँ, डीप डाइव मतलब होता है और आगे चलते हैं, क्वेश्चन चेंज नहीं करूंगा, कंसेप्ट को थोड़ा ध्यान से ध्यान दीजिएगा, ठीक है। लेट्स अज्यूम फिर से कि अब आप शॉपकीपर से परचेस करने गए हैं जीन्स, और जीन्स का प्राइस है 1000, ये इसका टैग प्राइस है, टैग प्राइस है, मार्क प्राइस है, क्या बताया था मैंने एग्जांपल देकर के, 1000, ठीक है। 1000 उसका क्या है, उसका टैग प्राइस है, मार्क प्राइस है। शॉपकीपर ने आपको दे रखा है डिस्काउंट, कहा पहला डिस्काउंट देता हूं 25% का, दोबारा एक और डिस्काउंट देता हूं 50% का। वाह, मजे आ गए है ना, 75% का डिस्काउंट हो गया। हाँ, आजकल तो वैसे भी आ, आप देखिए फ्लिपकार्ट में तो मिंत्रा में देखिए तो अमेजॉन में देखिए 50%, 60%, 80%, हाँ 90% डिस्काउंट है। आइए समझते हैं दो डिस्काउंट देने का क्या मतलब है। हाँ, तीन भी हो सकता था। तो आपको बस ये ध्यान देना है कि इसको टोटल 75% मत कर दीजिए डायरेक्टली इस पर ना, गलत हो जाएगा। अगर आप टोटल कर देंगे गलती से ऐड करके सीधे 75% निकाल देंगे तो आपको 750 रुपीज का डिस्काउंट हो जाएगा और अब प्राइस बचेगी सिर्फ 250 रुपीज, जो कि गलत है। हाँ, जब दो अलग अलग डिस्काउंट दिया हो तो आप फॉर्मूला फिर वैसे ही लगाएंगे। आप लिखेंगे selling price is equal to 100 minus discount percent upon 100, ये पहला हो गया। आप दूसरा भी लगाइए, यस 100 माइनस डिस्काउंट परसेंट, मैं D2 लिख रहा हूं सेकंड डिस्काउंट के लिए, तीसरा होगा तो तीसरा लगा देंगे, चौथा होगा तो चौथा डिस्काउंट लगा देंगे, इनटू मार्क प्राइस।
ठीक है, इससे क्या आ जाएगा, ये फॉर्मूला आ जाएगा आपका सेलिंग प्राइस निकालने का। ठीक है, वैसे मैंने डायरेक्टली भी दिखाया था सेलिंग प्राइस निकालना, अगर सिंगल डिस्काउंट हो तो डायरेक्ट निकाल दिया करिए। ठीक है, हमारे केस में हम लोग क्या करेंगे, 100 माइनस ट्वेंटी फाइव, पहला डिस्काउंट है 25, तो 100 माइनस ट्वेंटी फाइव अपॉन 100। दूसरा क्या है, 100 माइनस फिफ्टी अपॉन 100। और मार्क प्राइस कितना है हमारे केस में, टैग प्राइस और मार्क प्राइस हमारे पास है 1000। सिंप्लीफाई कर दीजिए, आपके पास आएगा 75 upon hundred into fifty upon hundred into one thousand। आपने सिंप्लीफाई कर दिया, हाँ, 1 2 3 4, चारों जीरो मैंने कैंसिल कर दिया है। हमारे पास जो वैल्यू आ रही है वो हमारे पास टैक्सेबल वैल्यू होगी, वो हमारे पास सेलिंग प्राइस होगी। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और टू थर्टी सेवन। देखा, तो अब टैग प्राइस तो भली वन थाउजेंड लिखा है, पर उस जीन्स का सेलिंग प्राइस, अब उस जीन्स की प्राइस कितनी है, सिर्फ 375। अब जीएसटी अगर शॉपकीपर ने लगा दिया कि हम 10% जीएसटी लेंगे, तो वो 10% किस पे लेगा, टैग प्राइस पर नहीं, प्राइस आफ्टर डिस्काउंट करने के बाद जो वैल्यू आती है उस पर लगता है, जिस प्राइस को हम कहते हैं टैक्सेबल वैल्यू। टैक्सेबल वैल्यू कितनी है, कितने पे टैक्स ले पाएगा शॉपकीपर आपसे, 375 पर। बस आप निकाल दीजिए। कैसे निकालेंगे आइए देखते हैं, आइए निकाल लेते हैं इसको। हमारे पास जीएसटी, हाँ जीएसटी है 10%, आप करेंगे 10% ऑफ टैक्सेबल वैल्यू, आपका आंसर आएगा 37.5, यही आएगा। अब आपको देना है जीन्स की वैल्यू, जीन्स का प्राइस शॉपकीपर को, तो 375 को तो जीन्स है, दैट इज आपका सेलिंग प्राइस है, प्लस थर्टी सेवन रुपीज फिफ्टी पैसा। ऐड करिए, ऐड करिए और मुझे बताइए। हम्म, चलिए मैं ही कर देता हूं, ऐड कर देता हूं। 7 और 5 का 12 का 2 बाकी 1, 7 और 3 10, 10 और 1 का 11, 3 और 1 4, तो फोर हंड्रेड ट्वेल्व रुपीज फिफ्टी पैसे की जीन्स आ गई। बड़ी सस्ती है जी। हाँ, तो ये तो क्लियर हो गया आपको कि कब लग रहा है जीएसटी, कैसे लग रहा है जीएसटी। अगर आपने एक से अधिक संख्या में गुड्स ली, 10 गुड्स लिए तो इंटू 10 कर दीजिएगा। आपने 3-4 अलग अलग गुड्स लिए, हाँ एग्जाम्पल के रूप में करता हूं एक और। एक कंज्यूमर गया, उसने जीन्स खरीदी, जीन्स का रेट चल रहा है वन थाउजेंड रुपीज, ठीक है। कंज्यूमर को शर्ट पसंद आ गई, हाँ भाई तुमको शर्ट पसंद आ गई, शर्ट का रेट चल रहा है फाइव हंड्रेड रुपीज। जीन्स पर जीएसटी लगा रही है सरकार टेन परसेंट, शर्ट पर जीएसटी लगा दिया है सरकार ने ट्वेंटी परसेंट, ठीक। और क्या खरीदा आपने? चलो ट्राउजर भी कर देते हैं, तुमने ट्राउजर भी खरीद लिया, ट्राउजर का रेट है टू थाउजेंड रुपीज और ट्राउजर पे जीएसटी है चलो अगेन टेन परसेंट। तो एक कंज्यूमर है, एक साथ कई सारे गुड्स खरीद रहा है, तो क्या होगा? कोई बात नहीं है, रूल चेंज होना नहीं है, प्रोसेस वही है। अब लेट्स अज्यूम कि उसने एक जीन्स नहीं खरीदी, उसने दो जीन्स खरीद ली, तो selling price of two jeans कितना हो जाएगा? जब at the rate, at the rate लिखा है, मतलब एक का रेट है एक हजार रुपया, तो दो जीन्स का रेट कितना होगा? दो जीन्स का रेट हो जाएगा दो हजार रुपया, सिंपल। हाँ, दो जीन्स का रेट हो जाएगा ओ ओ दो हजार रुपया। क्या कहते हैं? दो जीन्स का रेट हो जाएगा दो हजार रुपया। और, और क्या खरीद रहा है कंज्यूमर? कंज्यूमर खरीद रहा है तीन शर्ट। हाँ, अगर एक शर्ट का प्राइस, एक शर्ट का प्राइस पांच सौ रुपया ये रहा, तो तीन शर्ट का प्राइस कितना होगा? कोई दिक्कत नहीं है, तीन शर्ट का प्राइस पंद्रह सौ रुपया होगा। सिमिलरली ट्राउजर, चलिए ट्राउजर भी कस्टमर खरीद लेता है दो, तो एक ट्राउजर का प्राइस दो हजार है, तो selling price of two trouser कितना होगा? अब इससे आसान तो मुझे नहीं लगता है कुछ हो सकता है। क्या लगता है? ये तो बहुत आसान है। तो एक का अगर दाम दो हजार है तो दो ट्राउजर का दाम हो जाएगा चार हजार। सर ये तो बहुत इजी है। हाँ, मैंने पहले ही कहा जीएसटी बहुत आसान चैप्टर है। जीएसटी एक वेरी इजी चैप्टर है, बस आपको समझ में आ जाना चाहिए। समझ में आ जाएगा, I am very sure कि आपको बहुत मजा आएगा। अब इसी पे क्या लगना है, क्योंकि इस पे कोई डिस्काउंट नहीं है, इस क्वेश्चन में कोई डिस्काउंट नहीं है, तो इसी प्राइस पर आपको क्या लगाना है, इसी प्राइस पे डायरेक्टली इसी प्राइस पर आपको जीएसटी लगाना है। जैसे इस पे कितना लगना है जीएसटी, टेन परसेंट, तो यहां पर जीएसटी लग जाएगा ten percent of two thousand, ten percent of two thousand, मतलब जीएसटी हो जाएगा दो सौ रुपया।
यहां पर क्या करना है, 20% करना है, तो इस सेकंड वाले केस में हो जाएगा, शर्ट वाले केस में 20% ऑफ 1500 कितना आ जाएगा, 300। सिमिलरली ट्राउजर पे जीएसटी कितना है, 10% है, दिया हुआ है 10% मैंने, तो जीएसटी ऑन ट्राउजर। बस इससे आसान कुछ नहीं हो सकता, इससे आसान तो मुझे नहीं लगता कुछ हो सकता है। आप टोटल प्राइस निकालते जाइए, सब पे अलग अलग जीएसटी दिया हुआ है, अलग अलग जीएसटी लगाइए, टोटल जीएसटी आपके पास यहां पर आ चुका है। अब कंज्यूमर को जो प्राइस पे करना है वो मुझे निकालना है इसमें। हाँ, क्या मैंने कहा, कंज्यूमर को जो प्राइस पे करना है वो मुझे निकालना है। बहुत आसान है निकालना उसको। आइए निकालते हैं कंज्यूमर को क्या प्राइस देना है, यही निकालना है हमें। कंज्यूमर को जो प्राइस देना है वो ये देना है। क्या देना है कंज्यूमर को प्राइस? प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी। क्या देना होता है कंज्यूमर को? PIGST, जिसे हम कहते हैं प्राइस इंक्लूडिंग, मतलब selling price plus GST consumer को देना होता है। तो पहले केस में सेलिंग प्राइस कितना है? पहले केस में सेलिंग प्राइस है 2000 और जीएसटी है 200, तो 2000 प्लस 200। दूसरे केस में सेलिंग प्राइस है 1500 और प्लस 300, 15 प्लस 3 1800। तीसरे केस में सेलिंग प्राइस है 4000 और जीएसटी है 400, दैट इज 4400। अब तो ऐड कर लो, क्या कहते हैं, इससे आसान कुछ है क्या? अरे इससे आसान तो कुछ नहीं है। अलग अलग वैल्यूज को पहले क्या किया, जीएसटी निकाला, उस जीएसटी में उस प्राइस को ऐड कर दिया, प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी आ गया, यही प्राइस कंज्यूमर को देना होगा। आइए ऐड कर देते हैं, यही आपसे पूछा जाएगा, इससे आसान कुछ नहीं हो सकता। आपके पास आंसर आ गया 8400। एक कंज्यूमर को क्या प्राइस पे करना होता है, उसका नाम होता है प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी। मैं और आप कंज्यूमर हैं, हमें यह प्राइस देना होता है। कितना देना पड़ेगा? 8400। इसमें जीन्स भी आ जाएगी, शर्ट भी आ जाएगा और ट्राउजर भी आ जाएगा। चलिए यहां तक जितने भी एग्जाम्पल समझे, इन सब में हमने बताया कि फर्म और कंज्यूमर के बीच में क्या रिलेशन है। आइए अब फर्म और फर्म के बीच में रिलेशन समझते हैं। सर ये क्या होता है? आइए यही तो समझाना है कि एक फर्म और यहां पर है दूसरी फर्म, यहां पे कंज्यूमर नहीं है, ध्यान दीजिएगा। यहां एक फर्म दूसरे, क्यों एक बड़ा होलसेलर रिटेलर को नहीं बेचता है? बेचता है ना, तो फर्म टू फर्म। या एक प्रोड्यूसर जिसको मैन्युफैक्चरर कहते हैं, क्या वो होलसेलर को नहीं बेचता है? होलसेलर रिटेलर को नहीं बेचता है? तो इस केस में फर्म्स और फर्म्स डील कर रही हैं। तो क्या ध्यान देना होता है जीएसटी में, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। तो अगर गुड्स की बात कर रहे हैं, फर्म टू फर्म की बात कर रहे हैं, तो थोड़ा ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले जब फर्म गुड्स परचेज करती है है ना, जिसको हम कहते हैं खरीदना कर रही है, फर्म खरीदती है, या फर्म उस पर कुछ एक्सपेंस करती है, जैसे उस पर फ्रेट लग जाता है, जैसे उस पर कैरिएज लग जाता है, है ना, ट्रांसपोर्ट एंड कोरियर चार्जेस लग जाते हैं खरीदने समय, तो इन सब पर जो जीएसटी लगता है उसे हम कहते हैं इनपुट जीएसटी। ये कब लगता है इनपुट जीएसटी? ये एक फर्म को लगता है जब वो गुड्स खरीद रही होती है। फर्म जब भी कोई गुड्स खरीदेगी, हाँ फर्म जब कोई भी गुड्स खरीदेगी, स्वयं खरीदेगी, तो उसे जीएसटी देना पड़ता है। हम इसे कहते हैं इनपुट जीएसटी। ये वो जीएसटी है जो फर्म को पे करना होता है। क्या वर्ड लिख रहा हूं? Paid by firm. अब पूछोगे सर ये फर्म किसको देती है? अरे भाई फर्म भी जिससे खरीद रही है, फर्म किससे खरीद रही है? फर्म किसी दूसरे फर्म से खरीद रही है, तो उस समय उसको ये इनपुट जीएसटी देना होता है। खरीदते समय ऐसा भी समझ सकते हैं कि गुड्स आ रहा है इसीलिए इसका नाम इनपुट है, और वैसे इनपुट मतलब रॉ मटेरियल भी होता है, तो खरीदने की कीमत जुड़ जाती है, ठीक है। तो इसका नाम होता है इनपुट जीएसटी। खरीदते समय लगता है, और खरीदते समय जो खर्चे हो रहे होते हैं, जैसे मैंने कहा आप गाड़ी खरीद रहे हैं और गाड़ी खरीदते समय इंश्योरेंस करवा रहे हैं, तो इंश्योरेंस पे चार्ज लगेगा, इंश्योरेंस प्रीमियम पे, क्योंकि इंश्योरेंस एक सर्विस है, उस पर भी जीएसटी लगेगी, तो प्राइस इंक्लूड हो जाएगा। समझ गए? उस तरह शॉपकीपर्स पे लगता है, तो एक फर्म पर लगता है इनपुट जीएसटी। उसी तरह से जब फर्म गुड्स बेचती है या कोई इनकम जनरेट करती है कोई सर्विसेज देने पर, है ना, कोई सर्विस बेचने पे फर्म इनकम करती है, तो उस केस में उसको लगता है आउटपुट। ये क्या जीएसटी होता है? ये आउटपुट का मतलब क्या होता है? आउटपुट का सेंस है गुड्स प्रोड्यूस होना, और आउटपुट जीएसटी फर्म कलेक्ट करती है। किससे कलेक्ट करती है? कलेक्ट बाय द फर्म होता है। फर्म ये तुमसे और मुझसे जो जीएसटी कलेक्ट करती है तब ये लगता है आउटपुट जीएसटी। ठीक है, मैंने और तुमने जब कोई सामान खरीदा तो तुमने और मैंने जो प्राइस दिया उसमें तो जीएसटी फर्म के पास चला गया, तो वो जो फर्म कलेक्ट कर रही है पैसा, उस उस जीएसटी को कहते हैं आउटपुट जीएसटी। क्लियर है? अब दो तरह का जीएसटी हो गया। एक जीएसटी जो फर्म ने कलेक्ट किया तुमसे और मुझसे, उसका नाम है output GST. Output GST firm के लिए लायबिलिटी होती है। क्या होती है फर्म के लिए? लायबिलिटी होती है, क्योंकि ये पैसा फर्म को अपने पास नहीं रखना होता है। एक तरह का ये पैसा गवर्नमेंट का पैसा है, भले कलेक्ट फर्म ने तुमसे कर लिया है, पर फर्म उसको अपने पास रख नहीं सकती है, इसको फर्म को देना होता है, सरकार को, गवर्नमेंट को देना होता है, जीएसटी डिपार्टमेंट को जमा करना होता है। इसीलिए फर्म के लिए क्या है, ये लायबिलिटी है। और इनपुट जीएसटी क्या है? ये फर्म के लिए असेट है। असेट है, एक तरह का फायदा है, एक तरह का लाभ है। क्यों?
फर्म टैक्स भर दे रही है तो जितना भी टैक्स भर दे रही है वह टैक्स सरकार से क्लेम कर सकती है। हाँ, जब फर्म खरीद रही थी तो उसे इनपुट जीएसटी देना पड़ा था, और जब फर्म बेच रही है तो उसे क्या करना पड़ रहा है, आउटपुट कलेक्ट करना पड़ रहा है, लोगों से लेना पड़ रहा है। अब इन दोनों का करेंगे क्या सर? हाँ, इन दोनों से ही निकलना है जीएसटी पेबल या GST credit. In case GST, ये फॉर्मूला देख लीजिए, जीएसटी पेबल निकालना है, अर्थात कितना जीएसटी फर्म को देना है, ठीक है, हम कहते हैं उसे जीएसटी पेबल। तो जीएसटी पेबल मतलब फर्म को जीएसटी देना पड़ेगा। कब देना पड़ेगा? जब फर्म का आउटपुट जीएसटी, फर्म का आउटपुट जीएसटी बड़ा होगा इनपुट जीएसटी से। समझाने के लिए कहता हूं, एक एग्जांपल से समझाता हूं, तभी आपको समझ में आएगा, इसमें और क्लियर हो जाएगा। क्या मैंने कहा, ये कौन सा जीएसटी है, फॉर्मूला किसका बन गया, जीएसटी पेबल। ये वो जीएसटी है जो फर्म को देना पड़ेगा। चलो एक एग्जांपल समझते हैं, इसी का एक एग्जांपल बताता हूं। एक फर्म है, चलो फर्म है ए, फर्म ए और ये है फर्म बी, दो फर्म हो गई, ठीक। फर्म ए ने गुड्स खरीदा, फर्म ए ने परचेज किया, फर्म ए ने परचेज किया टेन थाउजेंड रुपीस का गुड्स, ठीक है, और जीएसटी जो फर्म को देना है वो है टेन परसेंट। सिंपल है, जीएसटी फर्म को देना है तो जीएसटी, जीएसटी ये वाला क्या कहलाएगा, इनपुट। कौन सा जीएसटी कहलाएगा ये वाला, इनपुट जीएसटी। क्यों? क्योंकि फर्म परचेज कर रही है। फर्म ए की बात कर रहा हूं, ध्यान दीजिएगा, फर्म ए खरीद रही है और जीएसटी आ जाएगा ten percent of ten thousand, taxable value ten thousand है, जीएसटी इनपुट आ गया। अब फर्म ए तो रखेगी नहीं गुड्स, फर्म को खरीद के रखना तो होता नहीं है, किसी को ना किसी बेच देती है। मान लेते हैं फर्म ने ये गुड्स खरीद करके हमें बेच दिया, मैं हूं, मैं मतलब आप और मैं कंज्यूमर हूं, फर्म ने इसको सेल कर दिया, सोल्ड टू, फर्म ने गुड्स को बेचा, सोल्ड टू कंज्यूमर। चलो जब फर्म बेचेगी कंज्यूमर को तो लेट्स अज्यूम करते हैं फर्म की सेलिंग प्राइस है बारह हजार रुपये, फर्म इसे बेच रही है कंज्यूमर को कितने में? बारह हजार रुपए में। अब फर्म को जीएसटी मिलेगा। अरे भाई फर्म हमसे तो जीएसटी कलेक्ट करेगी ना, इसको कहते हैं आउटपुट जीएसटी। कौन सा जीएसटी? आउटपुट जीएसटी, क्योंकि फर्म ये वाला जीएसटी आपसे मुझसे कलेक्ट करेगी। लेट्स अज्यूम करते हैं कि जीएसटी का रेट है ट्वेल्व परसेंट, टेन ही रहने दूं, चलो टेन ही रहने देते हैं, यहां पे भी टेन ही रहने देते हैं। चलो जीएसटी का रेट यहां पर भी टेन है, आउटपुट जीएसटी का रेट भी टेन ही परसेंट है। तो अब फर्म हमसे जीएसटी कलेक्ट करेगी, कितना जीएसटी कलेक्ट करेगी? टेन परसेंट ऑफ ट्वेल्व थाउजेंड। भाई फर्म नुकसान में थोड़ा बेचेगी, फर्म तो यूजुअली प्रॉफिट में ही बेचती है ना। दस का खरीदा है, बारह में बेच रही है, दो हजार का फर्म प्रॉफिट कमा रही है। हम्म, तो प्रॉफिट कमा रही है तो फर्म को जीएसटी भी ज्यादा मिलेगा। कितना जीएसटी मिलेगा? फर्म के पास जीएसटी आ जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड, क्योंकि ये जीएसटी आउटपुट जीएसटी है, अर्थात ये वो जीएसटी है जो फर्म मुझसे और तुमसे कलेक्ट कर रही है। अब, अब प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी आ गया। क्या कहते हो? ये वो प्राइस है जो फर्म तुमसे और मुझसे लेगी। बारह हजार का सामान है, बारह हजार का सेलिंग प्राइस है, प्लस बारह सौ फर्म हमसे लेगी, हमसे लेगी थर्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड, यही लेगी ना फर्म हमसे, प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी। चलो यहां तक तो बात खत्म हो गई। अब फर्म के पास दो जीएसटी आया, एक इनपुट जीएसटी आया, ये रहा। फर्म के पास दो तरह का जीएसटी कलेक्ट हो रहा है, एक इनपुट जीएसटी जो फर्म ने पे किया होगा, फर्म खरीदते समय जब खरीद रही थी फर्म बी से, फर्म ए जब फर्म बी से खरीद रही थी तो उस समय एक हजार का जीएसटी उसने भर दिया था। तो सरकार को अब जीएसटी क्या करेगी, क्या वो पूरा बारह सौ दे देगी? नहीं, ये जो आउटपुट जीएसटी है जो कि फर्म ने कलेक्ट किया है, मुझसे और तुमसे कलेक्ट किया है, ये सरकार को नहीं देगी बारह सौ। क्यों जी, क्यों नहीं देगी? क्योंकि सरकार को उसने ऑलरेडी यहां पर एक हजार पे कर रखा है। कैसे पता चलेगा कि एक हजार दे रखा है? अरे खरीदते समय फर्म ने बिल लिया होगा ना, फर्म ए ने, फर्म ए ने बिल लिया होगा, उस बिल में दिखाएगा कि उसने एक हजार का जीएसटी ऑलरेडी दे रखा है। आप समझ गए? वो जो जीएसटी ऑलरेडी दे रखा है एक हजार रुपए का फर्म ए ने, वो फर्म क्या करेगी, सरकार को दिखाएगी और बारह सौ में से अपने एक हजार काट लेगी। कहेगी अरे भाई मैंने तो एक हजार आपको पहले ही दे रखा है इस बार, तो अब बचा कितना, दो सौ। लॉजिक समझ में आया? तो फॉर्मूला निकल गया, समझ गए। इसे कहते हैं जीएसटी पेबल। कैसे निकलेगा जीएसटी पेबल? फर्म को कितना जीएसटी पे करना है? Output, output GST minus input.
जीएसटी। आउटपुट जीएसटी निकाला आपने 1200 रुपया, ये रहा वो आउटपुट जीएसटी निकाला था आपने, और ये रहा इनपुट जीएसटी। फर्म को फाइनली सिर्फ और सिर्फ सरकार को 200 रुपया देना है और काम खत्म। क्या होगा अगर इनपुट ज्यादा हो जाए तो? मतलब फर्म के पास यहां पर 1200 होता और यहां पर 1000 होता तो क्या होता? तब फर्म सरकार को कुछ नहीं जमा करती, कहती उल्टा मेरा 200 जीएसटी आपके पास रखा हुआ है, हाँ मेरा जीएसटी तुम्हारे पास रखा हुआ है, सरकार को बता देती। इसे हम कहते हैं जीएसटी क्रेडिट। कब आता है जीएसटी क्रेडिट? जब जीएसटी पेबल का उल्टा हो जाता है, जब इनपुट वैल्यू जीएसटी की ज्यादा हो जाती है, तब फर्म क्या करती है, जीएसटी सरकार को पे नहीं करती है। फिर आगे अभी और जीएसटी जब वो कलेक्ट कर लेगी उससे वो एडजस्ट कर लेगी। क्लियर है? वेरी क्लियर है। आइए एक केस और समझते हैं। अगर फर्म्स गुड्स परचेज कर रही हैं, ठीक है, क्या कर रही हैं, बाइंग एंड सेलिंग कर रही हैं, विद इन दी स्टेट कर रही हैं। क्या कर रहे हैं, परचेज और सेल कर रहे हैं, ट्रांजैक्शन कर रहे हैं within the state. Within the state का मतलब होता है कि जो गुड्स खरीदे जा रहे हैं वो सेम स्टेट से खरीदे और बेचे जा रहे हैं। अब मैं यूपी में हूं और विद इन द यूपी, हाँ मैं with in the UP buy और सेल कर दूं तो उसे क्या माना जाएगा? Yes, with in the state को हम कहते हैं इंट्रा। क्या वर्ड है? Intra GST. मैं लिख दूं दूसरा वर्ड आपके लिए, I N T R A, intra. Intra GST में क्या लगता है? दो जीएसटी लगता है, एक लगता है एसजीएसटी और दूसरा लगता है सीजीएसटी। ये एसजीएसटी सीजीएसटी क्या है सर? अरे भाई, एस मतलब होता है स्टेट गवर्नमेंट जीएसटी और सीजीएसटी मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट जीएसटी। याद रखिएगा ये दोनों ऐड होकर के जीएसटी के बराबर होते हैं। दैट मींस स्टेट गवर्नमेंट का जीएसटी और सेंट्रल गवर्नमेंट का जीएसटी का शेयर इक्वल होता है। मतलब यूपी में अगर ट्रांजैक्शन हो रहा है, यूपी में जैसे for example Varanasi to Kanpur, Varanasi to Lucknow, Varanasi to Meerut, मतलब विद इन द यूपी हम सेम स्टेट के अंदर अगर ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, जिसको हम कहते हैं इंट्रा स्टेट। क्या कीवर्ड बोला मैंने? इंट्रा, विद इन दी स्टेट कर रहे हैं, तो सीजीएसटी एसजीएसटी दो जीएसटी लगेंगे। ये दोनों जीएसटी कितने होते हैं? ये दोनों इक्वल होते हैं, 50-50% होते हैं। अगर जीएसटी का परसेंटेज है लेट्स अज्यूम 10, तो इसमें स्टेट गवर्नमेंट का शेयर कितना होगा? पांच परसेंट, और सेंट्रल गवर्नमेंट का शेयर कितना होगा? पांच परसेंट। मतलब कि सौ रुपए का जीएसटी अगर सरकार कलेक्ट कर रही है तो आधा जीएसटी स्टेट गवर्नमेंट को मिलेगा, आधा जीएसटी सेंट्रल गवर्नमेंट को मिलेगा। बस इतना सा लॉजिक है, आधा आधा दोनों को मिलेगा। तो जो भी जीएसटी होगा वो स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट को इक्वली इक्वली, ध्यान दीजिएगा इस बात को, इक्वली इक्वली लग जाएगा, मिल जाएगा। कब मिलेगा? जब गुड्स विद इन द स्टेट होंगे। तो कभी-कभी ऐसा भी होगा कि फर्म्स गुड्स स्टेट के बाहर से खरीद रही होंगी, हम लोग उसको कहते हैं आउटसाइड या बियॉन्ड द स्टेट. जब गुड्स का buying and selling outside the state होगा, जिसे हम कहते हैं इंटर स्टेट, क्या वर्ड है? इंटर स्टेट, तो, तो कौन सा जीएसटी लगेगा? तो उस जीएसटी का नाम है IGST. The word I inter state से नहीं है, the word I is integrated GST. इसकी वैल्यू और जीएसटी की वैल्यू सेम रहेगी। ये वाला जीएसटी दो पार्ट में नहीं है, एक सिंगल पार्ट में है। इसको कलेक्ट आईजीएसटी को सेंट्रल गवर्नमेंट ही करती है और बाद में सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करती है, कलेक्ट करने के बाद स्टेट गवर्नमेंट को उसका हाफ शेयर दे देती है। जैसे अगर जीएसटी का रेट टेन परसेंट है तो आईजीएसटी भी टेन ही होगा, फाइव फाइव नहीं होगा, क्योंकि दो है ही नहीं, एक ही पर एक ही शेयर है आईजीएसटी। पर यह कब लगेगा आईजीएसटी, किस गुड्स पे लगेगा? जब एक फर्म स्टेट के बियॉन्ड, मैं यूपी में हूं और हमने बिहार से सामान खरीद लिया है, हाँ, तो आईजीएसटी लगेगा। क्लियर? आईजीएसटी कब लगेगा? जब ट्रांजैक्शन आउटसाइड या बियॉन्ड द स्टेट बाउंड्री होने लगेगा तो आईजीएसटी लगेगा। क्लियर है? वेरी क्लियर है। आइए स्टार्ट करते हैं। कुछ आपको बेसिक से क्या करते हैं, न्यूमेरिकल बताते हैं, आपके साथ न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। आपको देखना नहीं है, मेरे सॉल्व करने से पहले लगा देना है। एक तरीका और बता देता हूं कि अगर आप सच में मैथ्स से मुकाबला करना चाहते हो तो दिमाग में एक बात बैठा लो, मैथ्स मच्छर है और मच्छर के लिए थोड़ा प्रयास करना पड़ता है, मच्छर को मारने के लिए थोड़ा तैयारी करनी पड़ती है। आइए मेरे साथ करेंगे तैयारी तो मैथ्स आपको सच में मच्छर ही नजर आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं कुछ न्यूमेरिकल्स के साथ, मैं और आप मिलकर के। याद रखिएगा ये सब करंट सेशन के अकॉर्डिंग, यस 2024 के सेशन के अकॉर्डिंग हम सारा लेसन वीडियोस बना रहे हैं, आपके लेटेस्ट एडिशंस के अकॉर्डिंग हम ये न्यूमेरिकल्स कर रहे हैं। आपको ये क्वेश्चंस एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस और न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चंस मैं करने करना जा रहा हूं। हाँ, यहां तक कंसेप्ट क्लियर हो गया है, समझ में आ गया है तो प्लीज पेन डाउन जरूर करिएगा क्योंकि देखने से न्यूमेरिकल नहीं आएगा। आइए स्टार्ट करते हैं, कुछ एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन पे आप देखिए, आप भी लगाइए और मेरे लगाने से पहले लगा करके अपना आंसर कमेंट बॉक्स में मुझे बताते जाइए। चलिए स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले आपके पास स्क्रीन पे क्वेश्चन आ गया।
तो selling price of a shirt excluding GST, मतलब जीएसटी इसमें जुड़ा हुआ नहीं है, ठीक है, is 800। If the rate of GST is 12%, क्या है जीएसटी, कितना है जीएसटी, 12% है, तो हमें क्या प्राइस देनी पड़ेगी शर्ट की? तो बहुत सिंपल है, जीएसटी पता करना है, वो होगा 12% ऑफ 800। तो बहुत सिंपल है, 12 8 जा 96, इसका मतलब हमें 96 रुपीज जीएसटी के रूप में देना पड़ेगा। हमें निकालना है टोटल प्राइस। हाँ भाई, वो प्राइस जो हमें भरनी है, तो 800 और 96। फाइनली हमें कितना देना होगा, 896। कितनों ने कहा ऑप्शन सी? ऑप्शन सी देने वालों को a big like from my side. तो ऑप्शन सी आपका सही जवाब होगा। आइए बढ़ते हैं आगे, रुकते नहीं हैं अब रुकेंगे नहीं, ठीक है, थोड़ा फटाफट जल्दी जल्दी करेंगे। कंसेप्ट क्लियर हो चुका है, तो कंसेप्ट क्लियर होने के बाद न्यूमेरिकल लगाओ। मैथ्स आपका पेशेंस लेवल चेक करता है, मैथ्स ये देखता है कि कब तुम थके और मैं जीता। हाँ, मैथ्स तुम्हें थकाना चाहता है, मैथ्स तुम्हें हराना चाहता है, मैथ्स तुम्हें झुकाना चाहता है, पर तुम झुकेगा नहीं। Yes, never say die, never say give up. ठीक है, लगाना है, प्रैक्टिस करना है, रॉन्ग आने पर फिर कॉन्सेंट्रेट करना है, पता लगाना है कि मैंने क्या मिस्टेक की और उस गलतियों को क्या करना है, रिपीट नहीं करना है। हाँ, पॉज कर लिया करो मेरे सम लगाने से पहले, और पहले तुम लगा लो और फिर उसके बाद क्या करो, अपने सम से मेरे आंसर्स को मैच कराओ। समझ गए क्या कहना चाहते हैं? ये मैं कर रहा हूं, इससे पहले तुम मुझे पॉज, अरे भाई पॉज का बटन तो तुम्हारे हाथ में है ना, वहां से पॉज का बटन दबा के ब्रेक लगा दो उस क्वेश्चन को, और पहले लगा डालो अपनी कॉपी में, है ना, कॉपी में लगा डालो और फिर मेरे पॉज को बटन को हटा करके अपने आंसर से चेक कर लो, पता चल जाएगा कि तुम्हारे आंसर सही है और मेरा आंसर से मैच कर रहा है कि नहीं। हाँ भाई, मैं भी हाँ, मिस्टेक कर सकता हूं, बट आपको चेक करना है, ठीक है, मैं आपके साथ हूं। चलो स्टार्ट करते हैं, सेकंड क्वेश्चन को देख रहे हैं। आपको कह रहा है the percentage of share of SGST, state government का जीएसटी ऑफ द टोटल जीएसटी, अर्थात एसजीएसटी टोटल जीएसटी का क्या परसेंटेज होता है ये पूछ रहा है। किसी भी इंट्रा स्टेट सेल्स में, इंट्रा स्टेट मतलब होता है विद इन दी स्टेट, जब सेल विद इन दी स्टेट होती है, जैसे मैंने कहा यूपी की यूपी के अंदर ही सेल होती है, तो दो टैक्स लगता है, एक एसजीएसटी लगता है, एक सीजीएसटी लगता है, और दोनों आधे आधे लगते हैं, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट लगता है। आपसे पूछा है कि स्टेट गवर्नमेंट का शेयर कितना होगा इसमें, अरे बराबर होगा भाई, सेंट्रल गवर्नमेंट के बराबर होगा ना, मतलब अगर सरकार सौ रुपया टैक्स के रूप में जीएसटी के रूप में कलेक्ट कर रही है तो पचास रुपया योगी सरकार को चला जाएगा और पचास रुपया मोदी सरकार को चला जाएगा। सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट, मेरे यूपी में तो योगी सरकार है ना, तो पचास रुपया वहां चला जाएगा, सौ रुपया कलेक्ट हुआ है तो पचास रुपया कहां जाएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट जाएगा। ऐसे ही हर स्टेट में होगा, हर स्टेट की गवर्नमेंट को फिफ्टी परसेंट मिलेगा, बाकी फिफ्टी परसेंट का जीएसटी कहां चला जाएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट को मिलेगा। इसीलिए सी जीएसटी और एस जीएसटी। क्लियर? तो फिफ्टी परसेंट आंसर होना चाहिए अनडाउटेडली, कोई कैलकुलेशन नहीं चाहिए इसमें। आइए, mister Atul paint sold four litres of lustre paint, अच्छा फोर टिन बेचा। Taxable value of the each tin, एक टिन की कीमत है तीन हजार चार सौ रुपया, ठीक है। और आपको निकालना है क्या, अमाउंट ऑफ सीजीएसटी निकालना है, अमाउंट ऑफ एसजीएसटी निकालना है, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहले एक का वैल्यू क्या है, टैक्सेबल वैल्यू अर्थात सेलिंग प्राइस ऑफ वन टिन, एक टिन की वैल्यू कितनी है, तीन हजार चार सौ। टिन कितने हैं टोटल बेच रहा है वो, चार, तो चार टिन्स की वैल्यू कितनी होगी, सिंपल मल्टीप्लाई कर दो चार से, है ना, फोर से इसको मल्टीप्लाई करो, क्या आएगा, फोर जीरो जा जीरो, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर थ्री जा ट्वेल्व, वन थर्टीन। तो इसका मतलब है वैल्यू आएगी थर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये तो टैक्सेबल वैल्यू आई गई, बताई दिया टैक्सेबल वैल्यू, मैंने कहा था जीएसटी टैक्सेबल वैल्यू पे लगता है, और रेट क्या है ट्वेंटी एट परसेंट। तो जब जीएसटी ट्वेंटी एट परसेंट है तो इसका मतलब है सीजीएसटी आधा होगा फोर्टीन परसेंट और एसजीएसटी भी हाफ होगा। यही बताया था ना आपको, आपको दोनों पूछ रहा है, ठीक है, फोर्टीन परसेंट निकाल दो, आ जाएगा आंसर। तो आपका सीजीएसटी आपसे पूछा है, सीजीएसटी है fourteen percent of thirteen thousand six hundred. Solve कर देते हैं, आपके पास आंसर आ जाना चाहिए। फोर्टीन सिक्स जा, हाँ सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स एट्टी फोर, फोर्टीन थ्री जा, फोर्टीन थ्री जा कितना होता है भाई, फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू, फोर्टी टू और एट नाइन्टी, फोर्टीन वन जा फोर्टीन और नाइन, फोर्टीन वन जा फोर्टीन और नाइन ट्वेंटी वन। क्या ये आंसर आ रहा है?
मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, 14 मल्टीप्लाइड बाय 136, हाँ ये आपका क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई करने पर आपका आंसर आ जाएगा सीजीएसटी। कैलकुलेशन मिस्टेक है, 14 6 कितना आ रहा है, 1904। ओहो, there is a change in the calculation, इसको मिटाना पड़ेगा, मिटा देते। कैलकुलेशन में आ रहा है 1904। हाँ मैंने कहा है कैलकुलेशन मैथ्स में स्ट्रांग रखनी है आपको, एकदम स्लोली कैलकुलेट करना है। जैसे ही आपका सीजीएसटी आ गया, सेम आपका एसजीएसटी भी होगा। क्यों? क्योंकि दोनों 14% है, दोनों ही कितना होगा 1904। क्लियर है? आपके पास आ गया है आपका सीजीएसटी एसजीएसटी 1904। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, रुकना नहीं है हम लोग को, ठीक। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। Next question, the cost of an article is 5000 and after including GST. तो ये था प्राइस बिना कॉस्ट बिना जीएसटी के, और अब प्राइस जिसमें जीएसटी इंक्लूड कर दे रहे हैं तो इसका कॉस्ट हो जा रहा है 6000। तो इसका मतलब है प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी 6000 है और टैक्सेबल वैल्यू उसकी, टैक्सेबल वैल्यू उसकी कितनी है, 5000 है। ऑब्वियस बात है, 1000 एक्स्ट्रा क्या लग रहा है, ये जो 1000 एक्स्ट्रा प्राइस लग रहा है वो जीएसटी का लग रहा है। इसका मतलब है इस पर जीएसटी कितना होगा, 1000 रुपया। अब आपको जीएसटी मालूम चल चुका है, पर जीएसटी नहीं चाहिए आपको, आपको रेट ऑफ जीएसटी चाहिए। रेट मतलब होता है परसेंटेज। तो जीएसटी का परसेंटेज का फॉर्मूला क्या होता है, जीएसटी अपॉन टैक्सेबल वैल्यू। ये टैक्सेबल वैल्यू क्या होती है, मैंने बताया था, जिस पर जीएसटी लगना है, यूजुअली सेलिंग प्राइस पर लगता है, तो अपॉन सेलिंग प्राइस इंटू 100। फॉर्मूला याद कर लीजिए, हाँ ये फॉर्मूला आपको काम आने वाला है। हमारे केस में जीएसटी है 1000, ये रहा, और टैक्सेबल वैल्यू है 5000 इंटू 100। सिंप्लीफाई कर लीजिए, सिंप्लीफाई करने पर आपके पास आंसर आ रहा है 20%। क्या आपने भी निकाल दिया 20%? क्या कहते हैं, 20% आ गया आपका आंसर, सुपर। तो आंसर है ऑप्शन बी 20%। चलिए आगे बढ़ते हैं, रुकना नहीं है इसमें भी।
When the GST is decrease, when the GST is decreased, GST को डिक्रीज किया हमने, कितना डिक्रीज किया? 20% से घटा करके 10% कर दिया, मतलब डिक्रीज इन जीएसटी किया आपने 20% माइनस 10%, तो आपका डिक्रीज कितना आ रहा है? 10%। और किस पे कर रहे हैं? स्विंग थ्रेड पर, ठीक है, तागे पे किया है। Ayushi has to pay rupees 1000 less. अब डिक्रीज इन प्राइस कितना आया? डिक्रीज इन प्राइस, उसके लिस्ट प्राइस में कितने की बचत हुई? 1000 रुपीज की बचत हो गई, लिखा ना 1000 लेस। पूछा क्या है आपसे? लिस्ट प्राइस। तो let list price be x, क्या ले लिया लिस्ट प्राइस को? एक्स ले लिया। ये क्या हो गया? हट गया। लिस्ट प्राइस को क्या ले लिया हमने? उन्हें एक्स ले लिया। चलो कोई बात नहीं। लेट लिस्ट प्राइस, हाँ, let list price be x, और हमने क्या किया? डिक्रीज किया था, तो decrease percent of list price is equal to decrease in price. क्या मतलब आया कि जितना डिक्रीज किया हमने, कितना डिक्रीज किया? 10%। किसका डिक्रीज किया? लिस्ट प्राइस का। 10% ऑफ लिस्ट प्राइस निकाला होगा तो वो डिक्रीज की वैल्यू के बराबर आ जाएगा। और हमारी वैल्यू कितनी डिक्रीज हो रही है? 1000, यहाँ लिखा है ना 1000 लेस, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप सॉल्व कर सकते हैं, आपका आंसर आ जाएगा 1000 इंटू 100 अपॉन 10। आपके पास आंसर आना चाहिए 10,000 रुपीज। तो फाइनली आपके पास जो लिस्ट प्राइस है वो कितनी होगी? 10,000 रुपीज। क्या कहते हैं? सिंपल है, सिंपल है, आंसर ए आ गया आपका। चलो आगे बढ़ते हैं। Anushree, Anushree is a proprietor in a registered firm under GST. ठीक है, एक फर्म है, जीएसटी भरती है। She has paid GST of, कितना जीएसटी पे कर दिया उसने? जीएसटी पेड कितना जीएसटी पे किया फर्म ने? 14,250 का। चलो ठीक है। और जीएसटी उसने कलेक्ट भी किया था, क्योंकि फर्म जब बेचती है तो जीएसटी कलेक्ट करती है, और फर्म जब खरीदती है, फर्म को भी तो खरीदना होगा तभी तो बेचती होगी, तो फर्म जब खरीदती है तो उस समय जीएसटी पे करती है। तो जीएसटी पे किया था उसने इतने का, और जीएसटी कलेक्ट कितने का किया है? जीएसटी कलेक्ट, जीएसटी कलेक्ट किया है उसने 19,500 का। पूछा क्या है answer, what is the amount of GST payable? तो जीएसटी पेबल का फॉर्मूला होता है आउटपुट जीएसटी, याद होगा आपको, माइनस इनपुट जीएसटी। देखिए कंसेप्ट को अगर स्ट्रांगली समझेंगे, रटना नहीं है, रियल लाइफ की नजर से सोचिए, एक सच्चे फर्म की नजर सोचिए, एक, एक बिजनेस फर्म की नजर सोचिए। जब ये फर्म फर्म का क्वेश्चन है तो फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचिए, ठीक है। आपको यहां पर अनुश्री बन के सोचना पड़ेगा, ठीक है। तो अनुश्री को क्या करना पड़ेगा, जब जीएसटी उसने कलेक्ट किया है, वो उसका जीएसटी तो है नहीं 19,500, ये जीएसटी तो आउटपुट जीएसटी है, कलेक्ट कर लिया है ना। अब इसको माइनस कर देंगे जितना जीएसटी उसने ऑलरेडी सरकार को दे रखा है, बाकी बैलेंस आपको देना पड़ेगा। कितना आ रहा है? 250 यहां बच रहा है और यहां 5000, तो फाइनली 5250, ऑप्शन नंबर सी। क्या कहते हैं, आपका भी यही आ रहा है? हम्म, ये हुई ना बात, इजी है, मैं कह रहा हूं इजी है, लगाओ मेरे साथ और लगा रहे तो ईमानदारी से, तो दुनिया की कोई ताकत तुम्हारे आंसर्स को गलत नहीं कर सकती, पर लगाना पड़ेगा। मैथ्स देखने की चीज नहीं है, मच्छर है मच्छर, मार डालो इसको, कुचल डालो, बट मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है। थोड़ा सा अपनी तरफ से एफर्ट तो लगाना ही पड़ेगा। अगर इतना ही आसान होता मैथ्स तो सारे नंबर्स सारे स्टूडेंट्स फुल नहीं ले आते, ठीक है ना। आइए, कृषंग बायज, बड़ा अलग सा नाम है बड़ा। Krishank buys an article at a mark price of rupees 5000 at a discount of 15%। तो मार्क प्राइस दे दिया, मार्क प्राइस दे दिया 5000 का, डिस्काउंट दे दिया। हाँ, मैं आपको न्यूमेरिकल प्रैक्टिस के लिए होमवर्क के रूप में भी दूंगा, साथ में करिए, और इसके साथ आपको ढेर सारे क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस के लिए दूंगा। देखूंगा कि आप में से कितने सुपरस्टार्स मुझे करके बता रहे हैं। हाँ, जिन सुपरस्टार्स का आंसर सही आएगा, जो मुझे इन आंसर सेंड करेंगे, उनका नाम मैं स्क्रीन पर डिस्प्ले करूंगा। हाँ, उन 10 स्टार मेंबर्स का नाम स्क्रीन पर डिस्प्ले करूंगा। चलो आगे डिस्कस करते हैं। इस बार डिस्काउंट का परसेंट कितना दिया हुआ है? 15%।
ठीक है, तो डिस्काउंट है 15% और टैक्स जीएसटी कितना देना है, जीएसटी है 18%। पूछा क्या है, फाइंड द टैक्स, क्या टैक्स देना है, पता सिर्फ टैक्स की वैल्यू का करना है। तो मैंने बताया था जब क्वेश्चन में डिस्काउंट दिया हो तो डिस्काउंटेड करने के बाद जो वैल्यू आती है वही होती है सेलिंग प्राइस, वही होती है टैक्सेबल वैल्यू। ठीक है, तो सबसे पहले हमें निकालना पड़ेगा कि डिस्काउंट करने के बाद प्राइस क्या आ रही है। हम उस प्राइस को कहते हैं सेलिंग प्राइस या टैक्सेबल वैल्यू। क्या फॉर्मूला है, 100 minus discount percent upon 100 into mark price. यही फॉर्मूला दिया था मैंने। तो 100 minus 15 that is 85 upon taxable, upon mark price, sorry into mark price. आगे आपके पास, आपके पास आ गई सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस आ जाएगी फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव एट जा फोर्टी और two. That mean selling price कितनी है, four thousand two hundred fifty rupees है। अब जीएसटी जो भी लगेगा वो इसी पर लगेगा। क्यों जीएसटी मार्क प्राइस पे क्यों नहीं लगेगा? क्योंकि डिस्काउंट काटने के बाद जो प्राइस बचती है, जिसको हम टैक्सेबल वैल्यू कहते हैं, जीएसटी उस पर लगता है। तो चलो जीएसटी निकालना है मुझे। GST is equal to 18% of 4250। 0 से 0 कैंसिल हो गया, सिंप्लीफाई करूं टू फाइव जा टू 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 नाइन जा और फाइव वन जा फाइव एट जा फाइव फाइव जा नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, नाइन एट जा सेवेंटी टू और फोर सेवेंटी सिक्स। सो अगर आपका आंसर आ रहा है 765, that is option A, you have done it right, आप सही कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। The list price of an article is 20,000। List price दे दिया है, कितना लिस्ट प्राइस है? लिस्ट प्राइस है 20,000 और शॉपकीपर क्या करता है, 15% डिस्काउंट देता है और जीएसटी चार्ज करता है 28%। क्या पता करना है? टोटल प्राइस इंक्लूडिंग टैक्स। क्या पता करना है? प्राइस इंक्लूडिंग टैक्स। हम इसको बोलते हैं PIGST, short form price including GST। बहुत आसान क्वेश्चन है, कर दें। आइए, लिस्ट प्राइस कितना है? 20,000 रुपया।
सबसे पहले क्या करना होता है, डिस्काउंट को हटा देना होता है। डिस्काउंट कितना है, 15%। तो सेलिंग प्राइस आ जाएगी आपकी, कैसे, 100 माइनस 15 कितना आ जाएगा वापस 85 अपॉन 100, सॉल्व करने पे आ जाएगा आपके पास 17,000। ये क्या है, 17,000 क्या है आपका सेलिंग प्राइस। हाँ, टैक्सेबल प्राइस, डिस्काउंट काटने का प्राइस। ऐसे नहीं करना चाहते हो, एक तरीका और भी है, आप चाहो तो इसका जीएस डिस्काउंट अलग से निकाल सकते हो। कैसे डिस्काउंट निकाल सकते हो? डिस्काउंट निकालने के लिए discount percent of mark price, ऐसे भी कर सकते हो, आपकी मर्जी, आप ये भी कर सकते हो। आपका डिस्काउंट परसेंट जब सॉल्व करोगे तो आएगा 3000 रुपीज। तो अब सेलिंग प्राइस ऐसे भी निकल सकता है, कैसे, मार्क प्राइस माइनस डिस्काउंट, आपकी मर्जी है। ये लंबा मेथड करना है जिसमें आप डिस्काउंट पहले निकालेंगे और फिर इसको मार्क प्राइस से माइनस सेल कर देंगे। जैसे मेरे केस में मार्क प्राइस 20,000 है, डिस्काउंट आया 3,000, माइनस करने पे सेलिंग प्राइस आया जिसको हम कहते हैं टैक्सेबल वैल्यू आया 17,000। डायरेक्ट भी निकाल सकते हैं, डायरेक्ट मैंने बताया था 100 minus discount percent upon 100 into mark price. अब इस पर लगना है जीएसटी, आपकी मर्जी है, ये करिए ये करिए, दोनों सही है। अब इस पे लगना है जीएसटी। जीएसटी कितना लगना है, 28% 17,000 पर। कर दो भाई, कितना आ रहा है, जल्दी करो, मल्टीप्लाई करो। 28 इंटू 17 कर देते हैं मल्टीप्लाई, आपके पास आ रहा है 476, हाँ आपका जीएसटी आ रहा है 4760। अब कस्टमर को जो प्राइस पे करना है वो पता करना है, जिसको हम कहते हैं प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी। तो कंज्यूमर को 17,000 तो देना ही देना है, है ना, ये रहा 17,000 तो देना ही देना है, प्लस जीएसटी देना है 4760, ऐड करेंगे 21760, यही फाइनल प्राइस कस्टमर को देना पड़ेगा। है ये प्राइस, हाँ 21760, 21,760। आपको यस कैलकुलेट करना है फास्टर, और स्वयं लगाइए, जितनी बार लगाएंगे उतना कैलकुलेशन फास्ट होगा। एंड इंटर स्टेट, क्या कीवर्ड है, इंटर स्टेट। इंटर का मतलब क्या होता है, बिटवीन two states. Within the state नहीं है इसका मतलब, स्टेट के अंदर नहीं, स्टेट के बाहर। यूपी से बिहार, यूपी से आसाम, यूपी से पंजाब, हाँ इंटर स्टेट। तो इंटर स्टेट हो रहा है ट्रांजैक्शन, आईजीएसटी कलेक्ट करते हैं, इंटीग्रेटेड जीएसटी कस्टमर किसको देता है? हाँ याद रखिए आईजीएसटी सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ही डायरेक्टली जाता है। किसके पास जाता है? सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है, और सेंट्रल गवर्नमेंट बाद में इस आईजीएसटी का आधा शेयर स्टेट गवर्नमेंट को दे देती है। ठीक है, पर कलेक्ट कौन करता है? Central government. आइए ये क्वेश्चन के बाद आपको क्वेश्चन दूंगा, हाँ न्यूमेरिकल दूंगा और आपसे पूछूंगा, उसके बाद आपको इसके आंसर्स देने होंगे मुझे। कहां दोगे आंसर? अरे भाई मेरा व्हाट्सएप नंबर अवेलेबल है, हाँ लिंक पे देखिए मेरा व्हाट्सएप नंबर अवेलेबल है, आप आंसर्स उस पर सेंड कर सकते हैं। सच में मैं आपको ये नाम के साथ स्क्रीन पर, यस क्या नाम देते हैं हम लोग उसको जो बच्चे सारा परफॉर्म कर लेते हैं, होमवर्क कर लेते हैं हम लोग, हम लोग उनको हाँ स्टार परफॉर्मर के नाम से क्या करते हैं, यस शो करते हैं। पहले दस क्वेश्चंस, पहले दस स्टूडेंट्स का नाम हम क्या करेंगे अपने इस डीजी बोर्ड पे, स्मार्ट बोर्ड पे प्रेजेंट करेंगे, जिन्होंने क्वेश्चंस पूरे किए होंगे। हाँ इसके बाद की बात करता हूं, इस क्वेश्चन के बाद आपको दूंगा होमवर्क के रूप में। आइए स्टार्ट करते हैं। लास्ट क्वेश्चन है ये करने के लिए। A dealer in Mumbai supplies goods and services worth rupees five thousand and to another in Pune. अरे मुंबई और Pune within same state, Maharashtra के अंदर आते हैं दोनों, है ना। तो ये तो कैसा ट्रांजैक्शन है, मुंबई से पुणे, स्टेट सेम है, महाराष्ट्र है। हाँ मेरे मुंबई वाले सुपरस्टार्स अगर देख रहे होंगे, पुणे वाले देख रहे होंगे, तो I am very sure कि वो रिकॉग्नाइज करेंगे इसको। तो ये इंट्रा, क्या intra within the same state का ट्रांजैक्शन है, इसमें सीजीएसटी एसजीएसटी लगेगा, आईजीएसटी नहीं लगेगा। क्या इसमें आईजीएसटी नहीं लगेगा? आईजीएसटी उसका नील होगा। तो इसका मतलब है इसमें आईजीएसटी नील है, इसमें आईजीएसटी नील है। आंसर जब भी होगा तो ए और डी में से होगा। क्यों? देखिए नील नील। चलो आगे देखें क्या लिखा है, कितने का गुड्स है, फाइव थाउजेंड का है, ठीक है। जीएसटी कितना लगना है, एटीन परसेंट है। अगर जीएसटी एटीन परसेंट है तो सेम स्टेट का ट्रांजैक्शन है, देखिए मुंबई टू पुणे है, सेम स्टेट का ट्रांजैक्शन है, तो एसजीएसटी लगेगा नाइन परसेंट और सीजीएसटी भी लगेगा नाइन परसेंट, क्योंकि दोनों इक्वल होते हैं। जीएसटी का आधा आधा दोनों में डिवाइड होता है। हाँ मैंने डिस्कस किया था। अब आपसे पूछा है पहले सीजीएसटी निकालो, तो सीजीएसटी 5000 का ये रहा, ये रहा सीजीएसटी, सीजीएसटी कितना है? 9% ऑफ 5000। सिंपल है, बहुत सिंपल है, 450। इसका मतलब है एसजीएसटी भी तो 450 आएगा, दोनों तो सेम आते हैं। तो आपका अगर ऑप्शन आंसर ए आ चुका है, हम्म, सीजीएसटी 450, एसजीएसटी 450 और IGST nil, you are absolutely hill. हाँ, thank you for this wonderful wonderful sharing with me your answers. हाँ, आप में से बहुत सारे लवली सुपरस्टार्स साथ में लगा रहे हैं, ये मुझे बहुत खुशी हो रही है। बट याद रखिएगा, ये सबको करना है। अगर मैथ्स देखने से ही आ जाता तो क्या जरूरत थी मैथ्स की बुक खोलने की, नोटबुक बनाने की और क्लास में मैथ्स करने की। हाँ, इतना आसान नहीं है मेरे दोस्त, सिर्फ मैथ्स लगा के आता है, मैथ्स प्रैक्टिस करके आता है। हर एक क्वेश्चन के पहले पॉज दबाइए, क्वेश्चन पढ़ लीजिए, क्वेश्चन पढ़ लीजिए और अपने आप लगाइए, और फिर लगाने के बाद क्या करिए, आंसर के साथ मैच करिए, तब आप कंफर्म हो पाएंगे कि आपके आंसर सही है कि नहीं है। हाँ, रही बात आज के सेशन की, तो सेशन कैसा लगा ये जरूर बताइएगा। और ये जो कुछ क्वेश्चन है मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूं आपको, क्वेश्चन 11 टू 20, हाँ 10 क्वेश्चंस हैं, ये क्वेश्चंस आपके लिए एज अ होमवर्क होंगे। सर ये क्वेश्चंस कहाँ मिलेंगे? हाँ, ये क्वेश्चन 1 2 11 12 से कहाँ मिलेंगे सर ये क्वेश्चंस? ये सारे क्वेश्चंस चाहते हैं आप? हाँ, अभी ही मैं क्वेश्चंस को नाउ इटसेल्फ, अभी ही हमारे टेलीग्राम चैनल पर sirtarunrupani, हाँ हमारा टेलीग्राम चैनल है sirtarunrupani का सुपरस्टार के नाम से, जो आपके लिए बनाया गया है। और हमारा एक ऐप भी है, ऐप का नाम है sirtarunrupani. प्ले स्टोर पे आइए, ऐप आपको मिल जाएगा। उस पे आप स्टोर में आइए, कहां पर आएंगे आप? स्टोर, स्टोर सेक्शन में आप आएंगे, वहां पर आपको स्टोर सेक्शन में फ्री बहुत सारे कंटेंट, बहुत सारे लेसन्स, बहुत सारे नोट्स, बहुत सारे इंफॉर्मेशन मिलने वाली है। खूब ढेर सारा कंटेंट वहां पे फ्री पड़ा हुआ है। स्टोर इंफॉर्मेशन पे जाइएगा, ठीक है, स्टोर सेक्शन पे जाइएगा, वहां आपको ये क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे, ठीक है। वहां से आप क्वेश्चन लेकर के क्वेश्चन लगाइए और मैं वेट करूंगा आपके आंसर्स का। ये ट्वेंटी टेन क्वेश्चन है आपके पास स्क्रीन पे, देख लीजिए, स्क्रीन पे 10 क्वेश्चंस आ रहे हैं स्क्रीन पे, आप देख पा रहे होंगे क्वेश्चन नंबर 19 और ये रहा क्वेश्चन नंबर 20। ये रहेंगे आपके लिए होमवर्क। देखते हैं आप में से कितने मेरे सच्चे सुपरस्टार्स हैं, देखते हैं आप में से कितने स्टार्स हैं जो लगा करके हमें साबित करना चाहते हैं, वैल्यू देना चाहते हैं। और मैं, मैं खुद बहुत खुश होऊंगा, अप्रिशिएट करूंगा अपने स्टार परफॉर्मेंस को स्क्रीन पर नाम शो करके। तो मिलते हैं अगले लेसन वीडियोस में। Bye and take care, God bless you, bye from now.